हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे आपको निफ्टी के ऑप्शन चेन का मल्टीपल STRIKE PRICE आपको दिख रहा होगा। उसके साथ साथ आपको यहाँ पे मिडिल में एक लाइन दिख रहा होगा जहाँ पे लिखा हुआ max pain 17,300, यानी ये आपका एक max pain पॉइंट हो गया। तो इस max pain पॉइंट का क्या मतलब है, सबसे पहले इसके पीछे का कॉन्सेप्ट हम समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम देखने की कोशिश करेंगे कि इस जो max pain पॉइंट है उसके बेसिस पे हम ट्रेड कैसे ले सकते हैं, क्या ये हमें ट्रेडिंग डिसीजंस में हेल्प करता भी या नहीं करता है, या फिर अब max pain पॉइंट का कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह गया। सबसे पहले हम वो समझेंगे, उसके बाद अगर ये हमें ट्रेडिंग डिसीजंस में हेल्प करता है तो किस तरीके से हेल्प करता है, क्या ये हमें ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना के देगा, या फिर ये हमें ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में हेल्प करता है, या फिर ये हमारे accuracy लेवल को इंक्रीज करता है। तो इन सब पॉइंट के ऊपर हम बात करेंगे। तो आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो आपको max pain के ऊपर बात करने जा रहे हैं, और ये options trading के लिए एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, एक इंपॉर्टेंट थ्योरी है। तो अगर आप निफ्टी के ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे, क्योंकि max pain एक इंपॉर्टेंट और क्रूशियल टॉपिक यहाँ पे माना जाता है। तो अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते होंगे, चाहे वो इंडेक्स ऑप्शन हो या फिर स्टॉक्स ऑप्शन हो, आपने कुछ थ्योरी के बारे में जरूर सुन रखा होगा। सबसे पहला है आपका max pain theory, जिसके ऊपर आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। इसके बाद आपने options Greek theory का भी नाम सुना होगा, जिसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हो, नहीं तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसके अलावा भी एक और थ्योरी जो काफ़ी पॉपुलर है वो है आपका इंप्लाइड वॉलेटिलिटी, जिसके ऊपर हम नेक्स्ट वीक वीडियो बनाने जा रहे हैं। तो अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको ऑप्शन से रिलेटेड, कैंडलस्टिक से रिलेटेड बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलेंगे, जिसके बेसिस पे आपका नॉलेज बढ़ सकता है और उसके बेसिस पे आप अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अब हम max pain theory को समझने की कोशिश करते हैं और उसके बाद max pain को हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, फाइंड कैसे करेंगे max pain पॉइंट को। तो सबसे पहले हम निफ्टी के ऑप्शन चेन पे आते हैं। देख सकते हैं ये आपका डिफरेंट STRIKE PRICE है। अब यहाँ पे हमें max pain पॉइंट कैसे मिलेगा, आप सिंपल तरीके से max pain पॉइंट को फाइंड कर सकते हैं। आपको STRIKE PRICE देखना है, किस STRIKE PRICE पे पुट साइड और कॉल साइड दोनों तरफ कंबाइंड, दोनों को ऐड करके सबसे ज़्यादा ओ आए है। तो यहाँ पे अगर हम देखें दोनों साइड को कंबाइन करके तो एक हमें मिलता है 17,300 का लेवल, जहाँ पे आपको पुट साइड में भी लगभग 48 लाख के करीब यहाँ पे आपको ओ आई दिख रहा है, जबकि कॉल साइड की बात करें कॉल साइड में भी आपको लगभग 46 लाख के करीब आपको ओ आई दिख रहा है। मतलब 17,300 के लेवल पे कंबाइंड अगर हम कॉल ओ आई और पुट ओ आई को करते हैं तो ये जो पूरा STRIKE PRICE है यहाँ पे सबसे हाईएस्ट देखने को मिलेगा। किसी भी STRIKE PRICE पे चले जाओ, यहाँ पे कंबाइन करके आपका आता 94 लाख के करीब। इतना आपको ओआई देखने को नहीं मिलेगा किसी भी पार्टिकुलर STRIKE PRICE पे, पुट साइड की तरफ ओआई या फिर कॉल साइड की तरफ ओआई को अगर आप ऐड कर दो। ये एक्सपायरी आपका फिफ्थ मई वाला एक्सपायरी है, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे हमारा max pain पॉइंट क्या बन गया, ये 17,300, ये हमारा बन जाएगा max pain पॉइंट। अब यहाँ पे आपको समझना है कि इसको हम max pain पॉइंट क्यों बोलते हैं। मैक्स शॉर्ट फॉर्म है मैक्सिमम का, और पेन का मतलब तो दर्द पता ही है, जिनको लॉस हुआ होगा उनको ज़्यादा पता है, और जिनको रिसेंटली लॉस हुआ होगा उनको और बेहतर से पता होगा कि पेन क्या होता है। तो इसका पेन का मतलब यहाँ पे भी वही पेन होता है जो आपको लॉस के समय हुआ होगा। अब यहाँ पे क्या है, मैक्सिमम पेन पॉइंट ये होता है, अगर यहाँ पे निफ्टी ने एक्सपायरी दिया तो यहाँ पे क्या होगा, मैक्सिमम पेन किसको होगा, मैक्सिमम पेन होगा ऑप्शंस बायर को, और इस पार्टिकुलर STRIKE PRICE के करीब एक्सपायरी दिया तो सबसे कम पेन किसको होगा, सबसे कम पेन होगा राइटर्स को। लेकिन अगर प्राइस आइदर इसके नीचे गया या फिर इसके ऊपर आया तो फिर मैक्सिमम पेन किसको मिलेगा, मैक्सिमम पेन मिलेगा ऑप्शन सेलर को, यानी जो लोग ऑप्शन सेल करते हैं उनको यहाँ पे मैक्सिमम पेन मिलेगा, यानी मैक्सिमम उनको लॉस होगा, और लॉस का मतलब दर्द से आप समझ ही सकते हैं। तो इसी के लिए इस पॉइंट को मैक्सिमम पेन पॉइंट कहा गया है। यानी अगर इस पॉइंट से बाहर क्लोजिंग दिया मार्केट या फिर एक्सपायर हुआ तो राइटर्स यहाँ पे बर्बाद हो जाएँगे और उनको दर्द के सिवा कुछ और नहीं मिलने वाला। अगर इस पार्टिकुलर STRIKE PRICE पे या फिर इसके करीब ऑप्शन एक्सपायर हुआ तो क्या होगा, जो राइटर्स हैं उनको यहाँ पे ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, उनको कोई दर्द नहीं होगा, दर्द होगा ऑप्शंस बायर को। तो यहाँ पे जो भी कुछ देखा जाता है ये थ्योरी पूरा पूरा है ऑप्शन सेलर के नज़रिए से, मतलब यहाँ पे बायर्स का कोई वैल्यू नहीं रखा गया है, यहाँ पे ये पॉइंट बनाया गया है ताकि ऑप्शन सेलर को कम नुकसान हो, कम पेन हो, कम दर्द हो। इसी के लिए यहाँ पे इसका क्या मतलब होता है कि जो ऑप्शंस राइटर हैं, जो ऑप्शन सेल करते हैं, उनका ज़्यादा पैसा दाव पे लगा होता है और वो ज़्यादा एक्यूरेट होते हैं क्योंकि उनके पास ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी होता है, ज़्यादा बेटर ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म होता है, ज़्यादा बेटर एक्सेस ऑफ नॉलेज होता है, इन्फॉर्मेशन जल्दी उनके पास पहुंचता है, उनके पास एआई से लेके सारा कुछ आपसे बेहतर मिलेगा, हमसे बेहतर मिलेगा। इसलिए उन प्रोफेशनल ट्रेडर्स को हम कम्पीट नहीं कर सकते, हम उनको हरा नहीं सकते हैं। इसलिए क्या यहाँ पे चांसेस रहता है, यहाँ पे चांसेस रहता है जो मैक्सिमम पेन बना है मार्केट उसी के आसपास आपका एक्सपायर हो सकता है। लेकिन अब यहाँ पे क्या है, जो मैक्सिमम पेन बन गया है आज, क्या मार्केट एक्सपायरी इसी करीब देगा? मैक्सिमम पेन आपका डेली चेंज हो सकता है, एक दिन में भी आपका चेंज हो सकता है और डेली भी ये आपका चेंज हो सकता है। तो मैक्सिमम पेन आपका फ्लेक्सिबल है, आज के डेट के अकॉर्डिंग यानी 29 अप्रैल 2022 के डेट के अकॉर्डिंग आपका ये 17,300 के लेवल पे है। कल हो सकता है कि ये 17,500 पे आ जाए या नहीं तो 17,000 पे आ जाए, कहीं पे भी ये max pain पॉइंट जा सकता है। जहां पे आपको ओ आई कॉल पुट कंबाइन करके सबसे ज़्यादा दिखेगा, वहां पे आपको max pain पॉइंट बनता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे अब मैं आपको समझा देता हूँ कि अगर मार्केट सत्रह तीन सौ के लेवल पे एक्सपायर होता है तो यहाँ पे ना ही पुट राइटर्स को नुकसान होगा ना ही कॉल राइटर्स को नुकसान होगा। कैसे? कॉल राइटर्स की सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा। कॉल राइटर्स को नुकसान कब होगा? मार्केट अगर 17,300 के ऊपर एक्सपायर होता है तो प्लस आप प्रीमियम भी ऐड कर सकते हैं, तो उसके बाद यहाँ पे कॉल राइटर्स को क्या होगा, नुकसान होगा। लेकिन अगर मार्केट सत्रह तीन सौ के आसपास एक्सपायर होता है 50 पॉइंट ऊपर नीचे, तो उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उनको अल्टीमेटली 180 या नहीं तो मिनिमम 100 पॉइंट का प्रॉफिट जरूर होगा। ठीक है, वहीं अगर हम पुट राइटर्स की बात कर लें, पुट राइटर्स को प्रीमियम मिल रहा है यहाँ पे 110 के करीब, तो इनको कब नुकसान होगा? अगर मार्केट सत्रह तीन सौ के नीचे जाएगा प्लस प्रीमियम कर ले यानी सत्रह दो सौ के नीचे जाएगा, तब इनको अल्टीमेटली नुकसान होगा, तब इनको क्या होगा, यहाँ पे लॉस होगा। अगर मार्केट सत्रह तीन सौ के लेवल पे एक्सपायर होता है तो पुट राइटर्स को भी यहाँ पे पूरा का पूरा 110 पॉइंट मिल जाएगा और यहाँ पे कॉल राइटर्स को भी पूरा का पूरा 180 पॉइंट मिल जाएगा। यानी यहाँ पे दोनों का समझौता हो जाएगा, भाई तुम भी प्रॉफिट में रहो, हम भी प्रॉफिट में रहते हैं। मार कौन खाएगा? बायर्स मार खाएंगे, जो रिटेल ट्रेडर है वो यहाँ पे मार खाएंगे, जबकि ये दोनों विन विन सिचुएशन में रहेंगे, ये दोनों प्रॉफिट में रहेंगे। इसलिए इस लेवल के आसपास एक्सपायर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। ये जो कॉन्सेप्ट था ये अभी से चार पाँच साल पहले बहुत ज़्यादा काम करता था, जब लोग ज़्यादा इसके बारे में अवेयर नहीं थे। लेकिन अब ये कॉन्सेप्ट उतना एक्यूरेटली काम नहीं करता जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया था। अब इसके साथ कुछ और इंडिकेटर इस्तेमाल करना होगा, वो हम आगे समझेंगे। लेकिन यहाँ पे आपको उससे पहले एक और चीज़ समझा देता हूँ। थोड़ा सा वीडियो का लेंथ लंबा हो रहा है, लेकिन ये कॉन्सेप्ट भी आपको समझना है कि यहाँ पे मैंने आपको बताया कि ऑप्शन सेलर प्रॉफिट में रहते हैं ज़्यादातर और ऑप्शंस बायर उतने नुकसान में क्यों रहते हैं। अब यहाँ पे आपको समझने की कोशिश करना है कि मार्केट हमेशा ऑप्शंस बायर के अगेंस्ट क्यों रहता है। अब यहाँ पे देखिए, ऑप्शन सेलर को प्रॉफिट कब होता है, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ। मार्केट का डायरेक्शन क्या होता है? मार्केट का डायरेक्शन आपका तीन तरीके से होता है। पहला आपका एक अपसाइड मार्केट हो गया, दूसरा आपका एक डाउन साइड मार्केट हो गया, और इसके बीच में एक आपका रेंज बाउंड मार्केट रहता है। इस तरीके से आपका रेंज बाउंड मार्केट रहता है। बेसिकली यही तीन मार्केट का डायरेक्शन रहता है, अपसाइड, डाउन साइड और रेंज बाउंड। अब यहाँ पे देखिए, जो ऑप्शन सेलर होते हैं, जो ऑप्शंस राइटर होते हैं, जो ऑप्शंस को राइट करते हैं या सेल करते हैं, उनको प्रॉफिट कब होगा? उनको प्रॉफिट दो कंडीशन हो सकता है। अगर मैं यहाँ पे कॉल ऑप्शंस की बात कर लेता हूँ, जो लोग कॉल ऑप्शंस को राइट किए, अगर मार्केट रेंज बाउंड रहता है तो भी ये प्रॉफिट में रहेंगे, पी फॉर प्रॉफिट आप समझ लीजिएगा। मार्केट अगर नीचे गया तो भी ये प्रॉफिट में रहेंगे, यानी मार्केट में से तीन डायरेक्शन है, तीन में से दो में ये प्रॉफिट में रहेंगे। अब क्या होगा अगर इन्होंने सपोज that सत्रह पाँच सौ के कॉल ऑप्शंस को राइट किया, सेल किया, अगर मार्केट ऊपर भी जा रहा और एक्सपायरी डे के दिन मार्केट सत्रह पाँच सौ के लेवल पे पहुंच गया, यहाँ पे एक्सपायर हुआ, फिर भी ये क्या रहेंगे, फिर भी यहाँ पे प्रॉफिट में ही रह रहे हैं। मतलब अगर मार्केट इसके अगेंस्ट भी जा रहा फिर भी वो प्रॉफिट में रह रहे हैं। मार्केट इनके अगेंस्ट जाना चाहिए, लेकिन बहुत जल्दी जाना चाहिए, क्विक एक्शन होना चाहिए, क्विक प्राइस मूवमेंट होना चाहिए, तब जाके ये नुकसान में जाएंगे। मतलब तीन में से आप बोल सकते हैं कि 2.5 डायरेक्शन है जिसमें कॉल राइटर्स प्रॉफिट रहते हैं। सिमिलरली पुट राइटर्स का भी आप यही काम कर सकते हैं, रेंज बाउंड में ये भी आपके प्रॉफिट में रहेंगे, मार्केट ऊपर जाएगा यहाँ भी प्रॉफिट रहेंगे, मार्केट अगर नीचे भी जाता है, अगर धीरे धीरे जाता है फिर भी वो प्रॉफिट में रहेंगे। अब बायर्स कब प्रॉफिट में रहेंगे? बायर्स प्रॉफिट में रहेंगे अगर मार्केट ऊपर जाता, वो भी पेस के साथ जल्दी ऊपर जाता है तभी वो प्रॉफिट में होगा। अगर आपने सत्रह पाँच सौ कॉल ऑप्शंस को बाई किया, एक्सपायरी के दिन अगर मार्केट यहाँ पे पहुंच गया तो क्या होगा, अल्टीमेटली इसको जीरो होना, एट द मनी आपका जीरो होता है, जो भी प्रीमियम है वो आपको खत्म होगा, यानी नुकसान होगा। यानी मार्केट आपके फेवर में आया भी है लेकिन फिर भी आपको नुकसान हो रहा है क्योंकि मार्केट जल्दी आपके फेवर में नहीं आया। इसलिए ऑप्शंस बायर को जो प्रॉफिट का प्रोबेबिलिटी रहता है वो 0.5 रहता है, जबकि 2.5 रहता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं लगभग कितना हो गया, 5 गुना हो गया। तो 5 टाइम्स प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी ऑप्शन राइटर का या ऑप्शन सेलर का ज़्यादा रहता है। इसलिए ऑप्शन सेलिंग में पैसा भी ज़्यादा लगता है और इसलिए हम लोग जो भी कुछ ऑप्शंस में देखते हैं सारा कुछ ऑप्शन सेलर के नज़रिए से ही देखते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा और ये कॉन्सेप्ट आपको कहीं और नहीं मिलेगा। तो ये आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है, लेकिन बहुत सारे लोग नहीं बताएंगे क्योंकि ये सारा कॉन्सेप्ट बता देंगे तो फिर उनके पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन बचेगा नहीं, फिर आप भी उनकी तरह प्रॉफिट बनाने लग जाएंगे। इसलिए प्रॉफिट उनको मार्केट से बनाना है, इसलिए वो मार्केट के ये सब जो सीक्रेट होता है वो आपके साथ शेयर नहीं करेंगे, लेकिन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। बस एक ही रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और जो मैक्सिमम पेन पॉइंट है उसको हम और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हमने देख लिया कि कैसे हम max pain पॉइंट फाइंड कर सकते हैं और सारे ऑप्शंस में कैसे राइटर्स को बेनिफिट होता है। तो यहाँ पे भी हम राइटर्स के नजरिए से देखेंगे, या नहीं तो अगर आपको max pain फाइंड नहीं करना तो बहुत जगह फ्री में अवेलेबल है, जहां जहां max pain आप फ्री में देख सकते हैं, सबका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप फ्री में max pain point daily find कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी जो max pain पॉइंट बना है वो बना आपका 17,300 के लेवल पे। इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ, 17,300 के लेवल पे आपका max pain पॉइंट है। तो अब इसके बेसिस पे हम ट्रेडिंग कैसे कर सकते हैं, ये ट्रेडिंग डिसीजंस मुझे कैसे हेल्प कर सकता है, इसके जरिए हम अपने ट्रेड को कैसे प्रॉफिटेबल बना सकते हैं।
चलिए उसके ऊपर आते हैं। हमारा यही मेन मकसद ही होता है, लेकिन वो बताने से पहले आपको जो कॉन्सेप्ट है वो भी समझना रहता है। डायरेक्ट आप नदी में कूद के तैरना नहीं सीख सकते, पहले आपको तैरना सीखना पड़ेगा, तब आप बड़े नदी में जा सकते हैं। एक ही बार आप कूदोगे तो डूबोगे ही। तो इसलिए मैंने आपको उसके पीछे का कॉन्सेप्ट समझा दिया, ताकि अब मैं जो आपको बताऊं इसका इस्तेमाल ट्रेडिंग में कैसे होगा तो आपको समझ में आएगा। तो चलिए अब हम इसके समझते हैं। तो यहाँ पे अब हम ऑप्शन चेन पे आते हैं और यहाँ पे हम max pain के जरिए कैसे ट्रेड कर सकते हैं वो समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे देखिए max pain पॉइंट क्या है, 17,300, ये हमारा max pain पॉइंट है जिसको हम एमपी से डिनोट कर दिए। अब अगर मार्केट आपका कहाँ है, अभी आपका मार्केट 17,380 के लेवल पे, यानी मार्केट है आपका 17,380 के करीब, max pain पॉइंट है 17,300। इसके बेसिस पे ट्रेड आप कैसे ले सकते हो, यानी max pain पॉइंट है जो कि आपका एक मैग्नेटिक लेवल की तरह काम करता है। और अगर आप आज भी निफ्टी के चार्ट को देखो, इसके बाद मैं आऊँगा, तो आज भी ये 17,300 के लेवल को टच किया और इवन इससे नीचे भी गया, यानी मार्केट आपका वापस से आज नहीं तो कल 17,300 के करीब आता हुआ दिख सकता है। यानी मार्केट 380 पे है, तो यहाँ पे हम क्या-क्या ट्रेड ले सकते हैं। सबसे पहले जो सिंपल चीज़ है, फ्यूचर को आप सेल कर सकते हो, यहाँ से 50 से 70 पॉइंट का प्रॉफिट आपको ईजिली मिल जाएगा। दूसरा क्या, मार्केट इससे ऊपर है तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, आपके पास क्या ऑप्शन है, पुट ऑप्शन आप बाई कर सकते हो। अब यहाँ पे आपको कौन सा पुट ऑप्शंस बाई करना, STRIKE PRICE का सिलेक्शन कैसे करोगे, उसके ऊपर हमने डिटेल वीडियो ऑलरेडी बना रखा, यहाँ पे बताऊंगा तो और ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इसलिए वो वीडियो आप देख सकते हैं आई बटन पे क्लिक करके, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में सारे वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा। तो STRIKE PRICE का सिलेक्शन करोगे तभी आप यहाँ से प्रॉफिट कमा सकते हो, क्योंकि जनरली 70 से 80 पॉइंट के मूव में ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिलता। तो यहाँ पे आप दो कर सकते हो, पुट ऑप्शंस बाई कर सकते हो, फ्यूचर सेल कर सकते हो, या नहीं तो तीसरा ऑप्शन है कि आप कॉल ऑप्शंस को सेल कर सकते हो, यानी राइटर्स के नजरिए से देख सकते हो। लेकिन कॉल ऑप्शन सेल कब करना, जब अगर आपका एक्सपायरी से एक दो दिन बचे तभी सेल करना। अभी आपका फ्राइडे ही है तो यहाँ पे अभी आप सेल करोगे तो एक्सपायरी में बहुत ज़्यादा लंबा टाइम है, इसलिए उतना फास्ट डिके देखने को नहीं मिलेगा। और max pain पॉइंट अगर चेंज हो गया, अभी 17,300 है, 17,500 पे आ गया तो फिर यहाँ पे आप फंस सकते हो। इसलिए तीसरा ऑप्शन अभी हमें नहीं लेना, एक्सपायरी का एक दो दिन बचेगा तब लेंगे। अभी दो ही ऑप्शंस लेंगे, पुट ऑप्शंस बाई करेंगे या नहीं तो फ्यूचर्स यहाँ पे हम सेल कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जो max pain पॉइंट है इसके बेसिस पे आप इस तरीके से ट्रेड ले सकते हो। अब वो ट्रेड कितना प्रॉफिटेबल बन सकता है, उसका accuracy लेवल क्या है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। उससे पहले जो max pain पॉइंट है इसको आप एज ए स्टॉप लॉस भी इस्तेमाल कर सकते हो, इसका इस्तेमाल आप एज ए टारगेट भी कर सकते हो। कैसे, सबसे पहले हम देखते हैं स्टॉप लॉस का, एज ए स्टॉप लॉस हम इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। सपोज that अभी मार्केट है आपका 17,380 करीब, आपको यहाँ से लगता है कि मार्केट और ऊपर की तरफ जा सकता है, मार्केट में ब्रेकआउट देखने को मिला है, तो यहाँ पे आप क्या करोगे, यहाँ पे आप फ्यूचर बाय करो या नहीं तो कॉल ऑप्शंस बाई करो या नहीं तो पुट ऑप्शंस सेल करो। तीन ऑप्शंस है, तीनों में से जो मर्जी है वो आप कर सकते हो। अब अगर मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ जाता है, अगर मार्केट आपका सत्रह तीन सौ करीब जाता है, ये max pain पॉइंट है, यहाँ पे मार्केट सपोर्ट लेता हुआ दिख सकता है। अगर इस लेवल को ब्रेक करे तो फिर आपको हट जाना, इस लेवल से थोड़ा सा नीचे आप स्टॉप लॉस रख सकते हो। इस तरीके से आप max pain को एज ए स्टॉप लॉस भी ट्वीट कर सकते हो। टारगेट प्राइस कैसे ट्वीट कर सकते हो? अगर मार्केट आपका सत्रह तीन सौ अस्सी के लेवल पे ट्रेड कर रहा है, अगर आपको लग रहा है कि मार्केट यहाँ से नीचे गिरेगा और नीचे जा सकता है, तो नीचे कहाँ तक जा सकता है? max pain पॉइंट तक जा सकता है, क्योंकि ये आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा। तो यहाँ पे आते ही हम क्या करेंगे, यहाँ पे आते ही हम प्रॉफिट बुक करेंगे। जो प्रॉफिट बुक करेंगे ये क्या हो जाएगा, ये पॉइंट हमारा एज अ टारगेट काम करेगा। तो देख सकते हैं max pain पॉइंट हमारा एज अ टारगेट भी काम कर रहा है, एज ए स्टॉप लॉस भी काम कर रहा है, मार्केट के डायरेक्शन को फाइंड करने में भी ये हमें हेल्प कर रहा है। लेकिन अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि क्या हम max pain के बेसिस पे ट्रेड कर सकते हैं? बिग क्वेश्चन है। तो एक बात मैं आपको क्लियर कट बताना चाहूंगा कि अगर आप सिंगल इस max pain के बेसिस पे ट्रेड लेना चाहते हो, ट्रेड ले तो सकते हो, लेकिन क्या होगा, लॉस होने से कोई नहीं बचा सकता। यस, क्लियर कट आपको नुकसान होगा, क्योंकि max pain अब अननोन फैक्ट नहीं रह गया। जो भी लोग ऑप्शंस ट्रेड करते हैं वो max pain पॉइंट के बारे में जानते हैं। अब जब सब लोग एक ही चीज़ को जानते हैं तो मार्केट उसके अकॉर्डिंग रिएक्ट नहीं करता। आपको ही पता होगा मार्केट में अगर जो नोन फैक्ट है जो सब लोग जानते हैं, फिर मार्केट के लिए वो सरप्राइज नहीं रहता। मार्केट हमेशा सरप्राइज पे रिएक्ट करता है। ये कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं है जिसमें कि कोई लोग उसको रीड कर पाते हैं, कोई लोग रीड नहीं कर पाते हैं। जो लोग रीड कर पाते हैं वो प्रॉफिट बनाते हैं। लेकिन ये max pain point readymade point है, बहुत जगह फ्री में अवेलेबल है, इसलिए ये सबको पता रहता है जो लोग ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं। इसलिए तो इसके बेसिस पे सिंगल इसके बेसिस पे अब ट्रेड करना पॉसिबल नहीं है। पाँच छः साल पहले अगर आप पूछते ट्रेड कर सकते हैं, हाँ तब हो सकता था, लेकिन अब इसके बेसिस पे ट्रेड करके प्रॉफिट नहीं बना सकते हो, क्लियर कट है, लॉस में जाओगे। तो फिर इसका क्या मतलब है? ये आपके एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकता है। मैंने बताया as a target, as a stop loss, market के डायरेक्शन को फाइंड करने में हेल्प कर सकता है। तो इसका और इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं? अब देखिए यहाँ पे आपको दो चीज़ दिख रहा हो ऑप्शन चेन में, जिसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। ओ आई, हमने पहला वीडियो बनाया था जिसमें हमने डिस्कस किया था कि ओ आई का इंपॉर्टेंस क्या है, इसके बेसिस पे आप कैसे ट्रेड ले सकते हो। उसके बाद हमने दूसरा वीडियो बनाया था जिसमें हमने बोला था सी ओ आई यानी चेंज इन ओ आई के बेसिस पे कैसे आप ट्रेड ले सकते हो। तीसरा आज हमने आपको क्या बताया, max pain. तो इन तीन चीज को आपको एक साथ कंबाइन करना, max pain, O I और C O I that means to change in O I. अगर आप इन तीन चीज़ को एक साथ कंबाइन करके देखोगे और एक साथ कंबाइन करके एक ट्रेडिंग डिसीजंस लोगे तो वो ट्रेडिंग डिसीजंस ज़्यादा एक्यूरेट होगा। इसलिए आपको सिंगल max pain के बेसिस पे ट्रेड नहीं लेना। अगर आपको ट्रेड लेना तो यहाँ पे आपको ओ आई और चेंज इन ओ आई भी इंक्लूड करना पड़ेगा। ओ आई और चेंज इन ओ आई का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, सेपरेट वीडियो है, आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो हम ऑप्शंस के रिगार्डिंग बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोज आपको फ्री में अवेलेबल करवा के देते हैं, जो कि आपको फ्री में नहीं मिलता। इसके लिए आपको बहुत सारे पैसे पे करने पड़ते हैं। तो बहुत सारे लोग पैसे पे करके वीडियो देखना ज़्यादा प्रेफर करते हैं, फ्री में जो वीडियो आता है उसको ज़्यादा प्रेफर नहीं करते। इसलिए आपको यहाँ पे फ्री में नॉलेज मिल रहा है, आपको देखना है, बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन आइकन को दबा देना, ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। और ये सारा जो इन्फॉर्मेशन है, जो कंटेंट है, ये आपको कहीं-कहीं पेड कोर्स में भी नहीं मिलता। तो ये सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो ऑप्शन सेलर हमेशा ध्यान में रखते हैं। और मैंने आपको कॉन्सेप्ट भी समझाया कि मार्केट बनाई है ऑप्शन सेलर को प्रॉफिट देने के लिए, ऑप्शंस बायर के पास ज़्यादा स्कोप नहीं रहता है। ऑप्शंस बायर के पास सिर्फ आपको 5 से 10% ही चांस रहता है एक प्रॉफिट बनाए, जबकि 70 टू 80% चांस रहता है कौन प्रॉफिट बनाए, ऑप्शंस राइटर प्रॉफिट बनाए। इसलिए अगर आप ऑप्शंस बाइंग करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा सतर्क होने की जरूरत है। तो यहाँ पे आपको O I, change in O I और max pain तीनों का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब आपको तीनों का इस्तेमाल करना थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा होगा, डिफिकल्ट है, पैसा बनाना है तो आपको ये सब डिफिकल्टी उठाना पड़ेगा। इजी मनी मार्केट आपको नहीं देने वाला है। मार्केट को आपको एक्सपीरियंस देना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा, मार्केट आपका दिमाग खाएगा तब जाके आपको पैसा बना के देगा। अगर आप मार्केट को टाइम नहीं दोगे तो आपसे पैसा लेगा, मार्केट कुछ ना कुछ आपसे जरूर लेगा, चाहे आप पैसा दे दो, टाइम दे दो या दिमाग दे दो। तो यहाँ पे अब मैं थोड़ा सा आपको और व्यू दे देता हूँ कि चेंज इन ओ आई और ओ आई के बेसिस पे आप max pain का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। यहीं भी देखिए max pain सत्रह तीन सौ के लेवल पे, मार्केट अभी आपका 17,380 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है, यानी मार्केट के नीचे जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। अगर आपको यहाँ पे एंट्री लेना है, ठीक है, अब भी आपको यहाँ पे बाई करना, आपने पहले से कोई पोजीशंस नहीं लिया, तो क्या हमें एंट्री क्या लेना चाहिए? हमारा एंट्री पॉइंट बनेगा 17,300, क्योंकि मुझे पता है कि मार्केट एक ना एक बार सत्रह तीन सौ के लेवल पे आएगा ही आएगा। तो ये हमारा परफेक्ट एंट्री पॉइंट बनेगा और यहाँ पे सपोर्ट लेवल भी अच्छा खासा है। और यहाँ पे अगर हम एंट्री लेते हैं तो रिस्क रिवॉर्ड भी मेरा फेवर में जाएगा, क्योंकि स्टॉप लॉस यहाँ पे हम रखेंगे सत्रह दो सौ पचास का, यानी पचास पॉइंट का स्टॉप लॉस होगा और टारगेट प्राइस एटलीस्ट हम अभी जो हाई है सत्रह तीन सौ अस्सी की उम्मीद कर सकते हैं, यानी 80 पॉइंट का टारगेट प्राइस, 50 पॉइंट का stop loss, risk reward ratio जबरदस्त मेरे फेवर में। तो यहाँ पे आपको परफेक्ट एंट्री पॉइंट भी बना के दे रहा है, यानी आपको यहाँ पे वेट करना है कि मार्केट इससे करीब आएगा और आपने max pain देख लिया तो आपको और कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा कि मार्केट यहाँ पे आएगा, तो आप यहाँ पे एंट्री लोगे।
और उसके बाद आप अपना OI और OI change के बेसिस पे ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हो कि मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेवल है तो यहाँ पे हम अपना स्टॉप लॉस डाल के ट्रेड ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप max pain, OI और OI change के बेसिस पे आप अपना एंट्री पॉइंट फाइंड कर सकते हो। इस तरीके से आप एग्जिट पॉइंट भी फाइंड कर सकते हो। बहुत सारा तरीका है जिसके जरिए आप ये सारा ट्रेड ले सकते हो। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अगर इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कुछ भी डाउट है या कंफ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, वहाँ पे आपको प्रॉपर आंसर मिलेगा, या नहीं तो आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के ऊपर। जय हिंद।